नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Vidyapeeth and Knowledge University में स्वागत है। आज हम लोग income recognition and asset classification इस टॉपिक पे बात करेंगे। यह टॉपिक iibf Mumbai द्वारा आयोजित exam certificate course on KYC, AML and compliance in banks के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर आप बैंक के प्रमोशन एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं या सिंपली अपने बैंकिंग नॉलेज को बढ़ाना चाहते हैं तो भी यह एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए शुरू करते हैं income recognition and asset classification. सबसे पहले हम लोग समझते हैं इसमें कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्या होता है। ठीक है, an asset which ceases to generate income is treated as non performing asset. कोई भी एसेट परफॉर्मिंग होगा तो वो इनकम जनरेट करके देगा। जो वैसा एसेट जो इनकम जनरेट करना बंद कर दे उसको हम लोग कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग। ठीक है, account become NPA due to following reasons. पहला, non compliance of terms and condition of sanction including delay या नॉन रिपेमेंट ऑफ लोन। दूसरा, लॉस ऑफ सिक्योरिटी। कहने का ये मतलब कि कोई भी अकाउंट एनपीए कब होता है? एनपीए दो रीजन से होता है। पहला, सैंक्शन के वक्त आपने जो सैंक्शन के वक्त आपने जो भी टर्म्स एंड कंडीशन रखा है उसका नॉन कंप्लायंस हो, वो पूरा नहीं हो। उसी में से आपने क्या बोला था कि इस वक्त में, इस टाइम में या महीने के लास्ट में, ठीक है, इंटरेस्ट आना चाहिए और ईएमआई आना चाहिए, लोन का रिपेमेंट होना चाहिए। अगर वो नहीं हो रहा है तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा नॉन कंप्लायंस। ठीक है, तो अगर नहीं आएगा इंटरेस्ट, नहीं आएगा ईएमआई, तो वो लोन हो जाएगा एनपीए। दूसरा, जो सिक्योरिटी है वो सिक्योरिटी का लॉस हो जाए, जो सिक्योरिटी है उसका लॉस हो जाए, तो उस केस में भी वो अकाउंट हो जाएगा एनपीए। क्लियर है? एनपीए होना अर्थात इनकम जनरेट करना बंद कर देना। ठीक है, डेफिनेशन, कुछ डेफिनेशन है जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है उसको हम लोग देख लेते हैं, आगे इसको समझने में हम लोग को मदद मिलेगी। ओवरड्यू किसको बोलते हैं? Any amount due under any credit facility is overdue if not paid on due date fixed by bank. Bank ने बोला है कि आपको ये अमाउंट इतने तारीख को देना है, वो अमाउंट इतने तारीख को बैंक के अकाउंट में नहीं आया, वो हो जाएगा ओवरड्यू। ठीक है, आउट ऑफ ऑर्डर किसको बोलते हैं? सीसी या ओडी के केस में आउट ऑफ ऑर्डर शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, किसको बोलते हैं देखते हैं। Outstanding balance in CC OD remains continuously in excess to sanction limit या drawing power for more than 90 days. 90 days से ज़्यादा अगर जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है अकाउंट का वो सैंक्शन लिमिट से या ड्राइंग पावर से ऊपर रहे। मान लेते हैं अगर किसी अकाउंट का सैंक्शन लिमिट एक लाख रुपया है और उस अकाउंट का आउटस्टैंडिंग बैलेंस एक लाख से ज़्यादा है, एक लाख दो रुपया मान लेते हैं हम लोग, ठीक है, और ये हो जाए कितना, फॉर मोर देन 90 डेज हो जाए ऐसा, तो भी ये अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर कहलाएगा, ठीक है। दूसरा, outstanding ledger balance in CCOD is under the limit हो, सैंक्शन लिमिट या डीपी के दोनों के अंदर द लिमिट हो, लेकिन कोई भी क्रेडिट नहीं आया हो या जो भी क्रेडिट आया हो वो सफिशिएंट नहीं हो इंटरेस्ट जो डेबिट हुआ है उसमें उसको कवर करने के लिए इन लास्ट 90 डेज, तो ये भी हो जाएगा आउट ऑफ ऑर्डर। इसको क्या बोलेंगे, अकाउंट है out of order. The OLB in CCOD is under the limit of sanction limit या DP but there is no credit continuously for 90 days और not sufficient credit to cover the interest debited in last 90 days, तो हो जाएगा ये account out of order. Clear है? आगे देखते हैं हम लोग एनपीए क्राइटेरिया क्या है डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट्स का। पहला देखते हैं टर्म लोन का। इसमें इंटरेस्ट या इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट किन चीज़ों से बनता है, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट, इनको मिला के बनता है इंस्टॉलमेंट। या तो प्रिंसिपल ड्यू हो या तो इंटरेस्ट ड्यू हो, अर्थात इंस्टॉलमेंट ड्यू हो या इंटरेस्ट ड्यू हो या दोनों ड्यू हो, कितने कितने दिन के लिए, remains over due for a period more than 90 days. एक वर्ड याद रखिएगा, मोर देन 90 डेज। एनपीए के केस में यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल हो रहा है मोर देन 90 डेज, ठीक है। एग्जाम का जो क्वेश्चन होगा वो 90 डेज होगा, बट 90 डेज से ज़्यादा होना चाहिए तब ये टर्म लोन हो जाएगा एनपीए, ठीक है। ओवरड्राफ्ट या कैश क्रेडिट के केस में अकाउंट्स आउट ऑफ ऑर्डर हो, अकाउंट जो है वो आउट ऑफ ऑर्डर रहा हो कितना, मोर देन 90 डेज, ठीक है, या जो सेंक्शन है उसका रिन्यूअल नहीं हुआ हो कितने दिन के लिए, मोर देन 180 डेज, तो हो जाएगा ये एनपीए हो जाएगा, ठीक है। ओडी या सीसी के केस में दो क्राइटेरिया, इस दोनों में से कोई भी हो ये अकाउंट हो जाएगा एनपीए। बिल्स परचेज या डिस्काउंटेड है उस केस में ओवरड्यू मोर देन 90 डेज, ठीक है। एग्री लोन है, शॉर्ट ड्यूरेशन लोन क्रॉप है, शॉर्ट ड्यूरेशन का अर्थ क्या हो जाएगा, जो क्रॉप होगा अप टू 12 मंथ्स का, ठीक है। Period to harvesting the crop raised, ठीक है, वो डिटरमाइन किया जाता है एसएलबीसी के द्वारा, उसी के आधार पर तय किया जाता है वहीं पे कि कौन सा क्रॉप शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप होगा, कौन सा लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप होगा। शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप यानी अप टू 12 मंथ्स वाला, लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप यानी मोर देन 12 मंथ्स वाला, ठीक है। अब एग्री लोन अगर शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप है तो इंटरेस्ट या इंस्टॉलमेंट, ठीक है, वो ओवरड्यू है टू क्रॉप सीजन के लिए, शॉर्ट में टू क्रॉप सीजन के लिए, तो ये हो जाएगा एनपीए। लॉन्ग में वन क्रॉप सीजन के लिए अगर ओवरड्यू है तो हो जाएगा NPA. For securitisation transactions the amount of liquidity facility remains outstanding more than 90 days, ये हो जाएगा NPA. The डेरिवेटिव ट्रांजैक्शंस के लिए the overdue receivables remain unpaid for the period of 90 days from the specified due date for payment. जो पेमेंट का ड्यू डेट स्पेसिफाइड है उस डेट से 90 डेज के पीरियड के लिए अगर वो अनपेड है, ओवरड्यू रिसीवेबल है, तो ये हो जाएगा एनपीए। ठीक है, एनपीए टर्म लोन कब होगा? 90 डेज से ज़्यादा अगर ड्यू हो, इसका इंस्टेंट या इंटरेस्ट या इंस्टॉलमेंट। ओवर ओवरड्राफ्ट या सीसी कब एनपीए होगा? आउट ऑफ ऑर्डर हो मोर देन 90 डेज के लिए, या रिन्यूअल नहीं हुआ हो 180 डेज से ज़्यादा के लिए हो जाएगा NPA. Bills purchase 90 days. Agriculture loan अगर शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप है two crop season, long duration crop है one crop season, securitisation transaction है मोर देन 90 डेज, ठीक है, इसका liquidity facility remains out outstanding रहे। दूसरा डेरिवेटिव प्रोडक्ट है, डेरिवेटिव ट्रांजेक्शन है, ओवरड्यू रहे कितने के लिए? मोर देन 90, 90 डेज के लिए हो जाएगा एनपीए। ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं हम लोग, income recognition के संबंध में हम लोग कुछ बातें जानते हैं। Income from NPA asset is to be recognised only when it is actually received. ऐसा नहीं है कि आप पार्टी का अकाउंट एनपीए हो गया है, उसमें इंटरेस्ट लगाते जा रहे हैं, लगाते जा रहे हैं और बैंकिंग के बुक्स में, बैलेंस शीट में आप दिखा रहे हैं कि हमको इतना इनकम हुआ, तो वो आपका इनकम नहीं माना जाएगा। इस लाइन का यही अर्थ है। ठीक है, even in the case of government guaranteed accounts. क्या है लाइन, फिर से पढ़ते हैं। Income from NPA asset is to be recognised only when it is actually received. आप अपने बुक्स में लगा लिए हैं उस पर इंटरेस्ट, तो वो आपका इंटरेस्ट या इनकम नहीं माना जाएगा, वो आपका इनकम नहीं माना जाएगा। वो कब माना जाएगा इनकम? जब वो एक्चुअली आपको पे कर दे। ठीक है, यही है इस लाइन का मतलब। ये बार-बार एग्जाम में आता है। Interest on advance against term deposit, NSC, IBP, KVP and life policies may be taken into income account on the due date if adequate margin is available in the account. Here, if security is more than the OLB of loan, the loan account will remain standard. मोटा मोटा में समझाएं तो लोन अगेंस्ट डिपॉजिट हो, एनएससी हो, आईबीपी हो, केवीपी हो या लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हो, उस केस में अगर मार्जिन उपलब्ध होगा, अर्थात सिक्योरिटी वैल्यू ज़्यादा होगी आउटस्टैंडिंग बैलेंस ऑफ लोन से, मार्जिन उपलब्ध होने का यही अर्थ हुआ, तो लोन अकाउंट रिमेन स्टैंडर्ड रहेगा। लेकिन अगर गोल्ड ऑर्नामेंट्स या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या कोई और भी कोई सिक्योरिटीज जो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, उस केस में ऐसा नहीं होगा।
ठीक है, advance against gold ornaments, government securities and all other securities are not covered by this exemption. Margin उपलब्ध होगा तो, तो loan against term deposit, NSC, IBP, KVP या LIC policies, life insurance policies, ठीक है, इसके केस में मार्जिन उपलब्ध हो तो अकाउंट को एनपीए नहीं किया जाएगा, उनको स्टैंडर्ड अकाउंट माना जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Reversal of account. Apart from not recognizing income on a non-performing asset, there is also a need to reverse the unrealized income that was booked prior to account being classified as NPA. इस लाइन को ऐसे समझते हैं कि कोई भी अकाउंट आपका दिसंबर में एनपीए हुआ है, ठीक है, लेकिन पार्टी पैसा नहीं दे रहा था आपको सितंबर से, तो सितंबर से लेके आपने सितंबर में इंटरेस्ट लगाया, आपने उसमें आ, जो पार्टी ने पार्शियली दिया, आपने अक्टूबर में लगाया, आपने नवंबर में लगाया, आपने दिसंबर में लगाया, यहाँ पे जाके किसके किसी दिन वो अकाउंट एनपीए हो जाता है। तो ये भी पैसा जो आपने इंटरेस्ट लगाया हुआ है, ये पैसा भी तो वो आपको नहीं दिया है पार्टी, तो ये आपका इनकम नहीं है और इसको आपको रिवर्सल करना पड़ेगा। ठीक है, और रिवर्सल तब से करना पड़ेगा जब से पार्टी ने आपको पैसा नहीं दिया है। यही चीज़ ये बोल रहा है, need to reverse the unrealized income that was booked prior to account being classified as NPA. Clear? Asset classification देखते हैं। जो बैंक में एसेट माना गया है उनकी चार कैटेगरीज हैं, जो बैंक में एनपीए माना गया है उनकी तीन कैटेगरी हैं। एसेट की चार कैटेगरी कौन-कौन है? पहला स्टैंडर्ड एसेट, दूसरा सब स्टैंडर्ड एसेट, तीसरा डाउटफुल एसेट, चौथा लॉस एसेट। ठीक है, जो एनपीए की तीन कैटेगरी मानी गई है वो ये तीन हैं, sub standard asset, doubtful asset और लॉस एसेट। ठीक है, ये तो स्टैंडर्ड एसेट है, ये अलग है, ये एनपीए नहीं है, ये है एनपीए। ठीक है, यही चीज़ लिखा गया है। एसेट को किया गया है चार कैटेगरी में, standard asset, sub standard asset, doubtful asset, loss asset. लेकिन एनपीए की हो गई तीन कैटेगरी, कौन कौन? Sub standard asset, doubtful asset, loss asset. Clear? आगे बढ़ते हैं हम लोग। स्टैंडर्ड एसेट किसको कहते हैं? All conditions of sanction are complied. जितने भी आपने टर्म्स एंड कंडीशन डाले थे सैंक्शन लेटर में, वो सभी कंप्लाइड हैं, यानी अकाउंट जो है वो इर्रेगुलर या आउट ऑफ ऑर्डर या ओवरड्यू नहीं है। ठीक है, तो वो हो जाएगा आपका स्टैंडर्ड एसेट। लेकिन अगर अकाउंट इरेगुलर या आउट ऑफ ऑर्डर या ओवरड्यू है तो इसको क्लासीफाई किया जाएगा स्पेशल मेंशन अकाउंट में, और ये स्पेशल मेंशन अकाउंट आता है स्टैंडर्ड अकाउंट के कैटेगरी के अंदर, स्टैंडर्ड एसेट के कैटेगरी के अंदर। ठीक है, देखते हैं इसको। एस एम ए जीरो, इसका तीन पार्ट है। S M A special mention account zero, अगर वो अकाउंट ओवरड्यू है अप टू थर्टी डेज, ठीक है, आउटर ऑफ ऑर्डर है up to thirty days, S M A zero की कैटेगरी में रखेंगे। थर्टी फर्स्ट डेज से सिक्सटीथ डे, डे तक एस एम ए वन की कैटेगरी में रखेंगे। सिक्सटी फर्स्ट डे से नाइन्टी डेज की कैटेगरी में इसको एस एम ए टू की कैटेगरी में रखेंगे। याद रखिएगा ये नाइन्टी डेज तक कहाँ होगा, स्टैंडर्ड में, लेकिन जैसे ही मोर देन नाइन्टी डेज होगा वो आ जाएगा एनपीए में, और एनपीए का पहला कौन सा था, सब स्टैंडर्ड। ठीक है, after ninety days asset will be become sub standard under NPA category. ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग sub standard asset. Sub standard account with irregularity या ओवरड्यू या out of order position more than ninety days, ठीक है, या S M A two more than thirty days, that is from ninety first days. NPA account for the period not exceeding twelve month. यहाँ पे वो आ जाएगा कितने दिन से, जब से खड़ा हुआ था तब से लेकर नाइन्टी डेज से ज़्यादा हो गया तो यहाँ आ गया, और रहेगा ये बारह महीने तक। ठीक है, यहाँ पे रहेगा बारह महीने तक। बारह महीने के बाद कहाँ चला जाएगा, स्लिप कर जाएगा डाउटफुल थ्री में, ये डाउटफुल में। ठीक है, डाउटफुल का भी तीन पार्ट है। Asset remain sub standard for exceeding twelve months, जो सब स्टैंडर्ड अकाउंट बारह महीने से ज़्यादा का हो जाएगा वो आ जाएगा डाउटफुल एसेट में। डाउटफुल का तीन पार्ट है। इस बारह महीने के बाद अगले एक साल तक वो रहेगा डाउटफुल वन में, फिर एक साल से ज़्यादा से लेकर के तीन साल तक ये रहेगा डाउटफुल टू में, फिर उसके बाद डाउटफुल से तीन साल से ज़्यादा हो जाएगा तो रहेगा डाउटफुल थ्री कैटेगरी में। क्लियर है? सब स्टैंडर्ड हो गया, बारह महीने तक रहेगा यहाँ सब स्टैंडर्ड में, बारह महीने के बाद चला आएगा डाउटफुल वन में, यहाँ एक साल रहेगा, एक साल के बाद चला जाएगा डाउटफुल टू में, तीन साल तक यहाँ रहेगा, तीन साल से ज़्यादा हो जाएगा आ जाएगा डाउटफुल थ्री में। क्लियर? आगे देखते हैं लॉस एसेट क्या हो जाएगा। A loss asset is one where loss has been identified by bank या इंटरनल या एक्सटर्नल ऑडिटर या स्टैट्यूटरी ऑडिटर, मतलब इंस्पेक्टर या auditor appointed by RBI, but the amount has been written off wholly या पार्शियली।
Amount has not been, I think, ठीक है, अमाउंट हैज नॉट बीन, यहाँ पर not missing, has not been written off wholly या partially. In case of erosion of security even after there is a regular repayment, the account directly and immediately without any waiting period becomes, क्या होता है ये देखते हैं। पहले लॉस एसेट समझ लेते हैं। जब उसके सिक्योरिटी में इरोजन हो जाए या कोई भी ऑडिटर, चाहे वो इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल ऑडिटर हो, वो उस अकाउंट को लॉस एसेट में इरोजन ऑफ सिक्योरिटी के कारण भेज सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं कैसे भेजेगा, किस केस में। लॉस ऑफ सिक्योरिटी या अनसिक्योर बैलेंस ये फिफ्टी, अ, परसेंट से ज़्यादा हो जाए लेकिन नाइन्टी परसेंट से कम रहे तो डाउटफुल के केस में रहेगा। अगर इसमें नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा का हो जाए तो चला जाएगा लॉस कैटेगरी में। जो उसकी सिक्योरिटी वैल्यू थी, रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, अगर फिफ्टी परसेंट से कम हो जाए तो डाउटफुल में रहेगा। मात्र दस परसेंट से कम बचे, ठीक है, फिफ्टी परसेंट से कम बचे डाउटफुल में रहेगा, मात्र दस परसेंट से कम बचे लॉस में हो जाएगा। ये दोनों लाइन का एक ही मतलब है। ठीक है, लॉस ऑफ सिक्योरिटी हो जाए कितना ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा या नाइन्टी परसेंट से कम, डाउटफुल। नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा सिक्योरिटी लॉस कर जाए यानी बचे कितना, टेन परसेंट, तो भी लॉस। ठीक है, क्लियर है ये। आगे देखते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। जो asset classification होता है वो होता है बोरोवर वाइज, ये फैसिलिटी वाइज नहीं होता है। एक बोरोवर का अगर एक अकाउंट, जैसे मान लेते हैं एक बोरोवर का एक होम लोन है और एक कार लोन है। अगर बोरोवर होम लोन में पैसा दिए जा रहा है, कार लोन में पैसा नहीं देता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होगा कि उसका कार लोन एनपीए होगा और होम लोन एनपीए नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, कि वो एनपीए asset classification जो होगा वो बोरोवर वाइज होगा। अगर उसका कार लोन एनपीए होगा तो उसके होम लोन का भी एनपीए कर देगा, उसके बिजनेस लोन का भी, उस बोरोवर का जितना अकाउंट होगा सारा एनपीए हो जाएगा। यही है इस लाइन का मतलब। आगे देखते हैं हम लोग, advance under consortium arrangements, classification is based on conduct of account या record of recovery with the individual banks. एक पर्टिकुलर बैंक के साथ उस अकाउंट का क्या है कंडक्ट, उसके आधार पे उस पर्टिकुलर बैंक में उस एसेट की कैटेगरी बनेगी। ठीक है, बाकी बैंकों ने उसका क्या क्लासिफिकेशन कर रखा है उससे उस बैंक को कोई मतलब नहीं होगा। यही है इस लाइन का मतलब। Classification is based on the conduct of account या record of recovery with individual banks irrespective of classification with the other banks. ये लाइन ये क्या करता है एग्जाम में कि आधा लाइन इस, आधा चीज इस लाइन का दे देगा, आधा जो जानकारी है वो इस पॉइंट का दे देगा, आधा इसका, मिक्स करके आपको कंफ्यूज करेगा। ये दोनों अलग-अलग पॉइंट हैं, इसको बारीकी से समझिएगा। गवर्नमेंट गारंटीड लोन्स है, all credit, any credit facilities guaranteed by the central government is treated as NPA only when the government repudiates its guarantee when invoked. Government मना कर दे कि नहीं देंगे तो एनपीए होगा, and not when it becomes overdue. लेकिन सिंपली अगर उसका में पैसा नहीं आया है, ठीक है, तो वो ओवरड्यू नहीं होगा अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट की गारंटी दी हुई है तो। गवर्नमेंट बोल दे कि हम पैसा नहीं देंगे तब आप एनपीए कीजिए उसको, ठीक है। Account is classified as standard despite the account is already NPA. कहने का मतलब ये है कि उसमें पैसा नहीं आ रहा है, ये जो टाइम फ्रेम ऊपर बताया गया वो टाइम फ्रेम पार हो गया, पैसा नहीं आ रहा है, तो भी उसको स्टैंडर्ड रखना है तब तक जब तक कि गवर्नमेंट ये ना कह दे कि हम पैसा नहीं देंगे, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट के केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, ऑल यूजुअल एनपीए रूल्स जो होंगे, नॉर्म्स जो होंगे वो एप्लीकेबल होंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट के केस में ऐसा था। If entire due amount is recovered in NPA account, account upgraded to standard category immediately. Account खराब हो जाएगा, किसी पार्टी का पैसा नहीं दिया है, एक दिन बहुत दिन बाद आता है, वो बोलता है हम जितना अकाउंट आपका बनता है वो हम दे देते हैं, तो बैंक सारा पैसा उससे ले लेगा जितना उसका कैलकुलेशन के हिसाब से बनना था इंटरेस्ट इंस्टॉलमेंट, वो सारा जोड़ के लेगा और उस अकाउंट को इमीडिएटली अपग्रेड कर देगा। अपग्रेड करेगा किस कैटेगरी में? स्टैंडर्ड कैटेगरी में, ठीक है। स्टाफ के केस में देख लेते हैं, for the loan to staff like housing loans, इसमें क्या होता है, इंटरेस्ट आपको प्रिंसिपल के बाद पे करना होता है। Where the interest is payable after the recovery of principal, interest need not to be considered as overdue from the first quarter onwards. That should be classified as NPA only when there is a default in repayment of installment of principal or payment of interest on its, its respective dates. जैसे इसको समझते हैं, एक हाउसिंग लोन लिया गया तो इसके केस में क्या होगा, इसका इंस्टॉलमेंट चालू होगा, लेकिन शुरू में क्या होता है, जो स्टाफ लोन होता है, स्टाफ हाउसिंग लोन दिया जाता है, उसके केस में होता है कि शुरू में हम करेंगे आपका प्रिंसिपल का पेमेंट, जब पूरा प्रिंसिपल ख़त्म हो जाएगा तो इसका जितना इंटरेस्ट लगा होगा उस सब इंटरेस्ट को एक्यूमुलेट करके यहाँ जमा करेंगे और फिर अब इंटरेस्ट का पेमेंट करेंगे। तो इस लाइन का मतलब ये है कि ये तो प्रिंसिपल का पेमेंट यहाँ पे हो रहा है, लेकिन इंटरेस्ट का तो पेमेंट नहीं हो रहा है। तो ऐसा नहीं होगा कि अगर इंटरेस्ट का पेमेंट नहीं हो रहा है यहाँ पे तो इसको एनपीए कर देंगे, ऐसा नहीं करेंगे। इसका ड्यू डेट यहाँ से लेके यहाँ तक था, इंटरेस्ट का ड्यू डेट यहाँ से चालू हो जाएगा, तो अगर रिस्पेक्टिव ड्यू डेट्स पे इसमें पैसा नहीं आएगा तो ये एनपीए होगा, ठीक है। ये नहीं कि दोनों पोर्शन चाहिए, कस्टमर में अलग होता है, स्टाफ के केस में अलग होता है। इसका इसी बात का ख्याल रखना है कि जो भी उनका रिस्पेक्टिव ड्यू डेट है उस डेट में अगर पैसा नहीं आ रहा है तो हम उस चीज़ को कंसिडर करेंगे यहाँ पे। आगे देखते हैं प्रोविजनिंग क्या है। ये एनपीए का मोटा मोटा जो था वो खत्म हो गया है, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। प्रोविजनिंग देखते हैं। प्रोविजनिंग का अर्थ होता है creating a separate fund by debiting profit and loss account to meet future loan losses. जैसे आपका कोई भी लोन ख़राब हो गया या लोन दिया आपने, उसी दिन से आपको ये एक चीज़ हो जाता है कि अभी तो अब इसमें लॉस होने की संभावना हो सकती है। जो लॉस की संभावना होती है उसके लिए एक सेपरेट फंड तैयार किया जाता है, क्या अपना profit and loss account debit करके बैंक के द्वारा, ताकि फ्यूचर में जो लोन लॉस है वो बैडली इम्पैक्ट नहीं करे बैंक को।
तो इसके लिए प्रोविजनिंग की जाती है। क्या क्या है प्रोविजनिंग वो देखते हैं हम लोग। Banks are required to make provision on funded outstanding on global loan portfolio on the basis of classification of asset. Classification of asset के आधार पे हम लोग प्रोविजनिंग करते हैं बैंक में। कैसे? स्टैंडर्ड का अलग क्लासिफिकेशन है, सब स्टैंडर्ड का अलग है, डाउटफुल का अलग है और लॉस का अलग है। हम लोग एक करके देखते हैं इसको। पहले सब स्टैंडर्ड का देखते हैं। ये सिंपल सा चार्ट है, बुक में भी उपलब्ध है, हर जगह उपलब्ध है। आप चाहें तो इसको नोट कर लीजिएगा, स्क्रीन पे भी आपके है, इसको नोट कर लीजिएगा। इसको सिर्फ रटना होगा, इसमें समझने जैसा कुछ है नहीं। स्टैंडर्ड अकाउंट है, firm credit to agriculture activity या एमएसएमई या इंडिविजुअल हाउसिंग लोन्स, इस तीनों के केस में अगर अकाउंट स्टैंडर्ड है, एसेट स्टैंडर्ड है, 0.25% ऑफ फंडेड आउटस्टैंडिंग आपको प्रोविजन करना पड़ेगा। ठीक है, उसी तरह से मीडियम एंटरप्राइजेस है, यहाँ पे एमएसई था, माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस था, मीडियम नहीं था। मीडियम के केस में ये 0.25 नहीं 0.40 हो जाता है। कमर्शियल रियल एस्टेट हो 1% होगा, commercial real estate residential housing हो थोड़ा सा राहत मिलेगा, ये 0.75% होगा प्रोविजनिंग में। Housing loans at teaser rate, ठीक है, ट्रीजर रेट क्या होता है, इनिशियली इसमें इंटरेस्ट रेट लो होता है, बाद में इसका, इसका इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है। इस केस में 2% होगा during teaser rate period and 0.5% one year one year after rate reset. ठीक है, रीस्ट्रक्चर अकाउंट अगर आपने किया है किसी को भी 5% की प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी। अदर लोन है 0.40%, ये स्टैंडर्ड यही है, 0.40% ही स्टैंडर्ड है। ठीक है, सब सब स्टैंडर्ड अकाउंट है, इसमें जो सिक्योर कैटेगरी है, ये देखना पड़ेगा कि जो अभी आपके पास लोन है, जो लोन एसेट है अभी आपके पास, वो सिक्योर्ड है या अनसिक्योर्ड है। अगर वो आपके पास सिक्योर्ड है तो उस पर 15%, ठीक है, अगर अनसिक्योर्ड है तो 25% की प्रोविजन। लेकिन यहाँ पे बैलेंस जो उपलब्ध होगा इस अकाउंट में, उसका बाइफर्केशन करके उस पर अलग अलग प्रोविजनिंग नहीं करेंगे। ये प्रोविजनिंग हम लोग डाउटफुल में करते हैं, सब स्टैंडर्ड में नहीं करते हैं। सब स्टैंडर्ड पूरा अकाउंट एक बार में आइदर सिक्योर्ड होगा या अनसिक्योर होगा। अगर सिक्योर होगा तो 15% की प्रोविजनिंग होगी, अगर अनसिक्योर्ड होगा तो पूरे अकाउंट पे 25% की प्रोविजनिंग होगी। ठीक है, यहाँ पे विदाउट बाइफर्केटिंग द बैलेंस करेंगे, ठीक है, इनटू सिक्योर बैलेंस या अनसिक्योर बैलेंस। बैलेंस का बाइफर्केशन सब स्टैंडर्ड के केस में नहीं होता है, ये होता है डाउटफुल के केस में। देखते हैं अनसिक्योर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर अगर होगा सेक्टर तो इसका 20% करेंगे। ये तीनों है इंपॉर्टेंट, देख लीजिएगा। फिर अभी 15 था, 25 हुआ, यही नीचे आएगा, ठीक है, डाउटफुल हो जाए। यहाँ पे जो बैलेंस आपका एक अकाउंट है जो डाउटफुल में है, पोजीशन में है, तो उसका जो बैलेंस है उसमें हम लोग बाइफर्केट करके देखते हैं कितना सिक्योर बैलेंस है, कितना अनसिक्योर बैलेंस है। जो भी अनसिक्योर बैलेंस होगा उस पर 100% की प्रोविजनिंग हो जाएगी अगर वो अकाउंट चला गया डाउटफुल में।
ठीक है। लेकिन अगर सिक्योर बैलेंस है तो सिक्योर बैलेंस का तीन पार्ट हो जाएगा। अगर वो डाउटफुल वन में है, यानी डाउटफुल अप टू वन ईयर है, तो पच्चीस परसेंट की प्रोविजनिंग होगी। अगर डाउटफुल टू में है, यानी एक साल से ज़्यादा और तीन साल से कम की है, कम का अकाउंट है, तो इसका चालीस परसेंट का प्रोविजनिंग होगा। अगर डाउटफुल थ्री में है तो फिर ये इसको मान लिया जाएगा अनसिक्योर वाला हिसाब किताब, हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग हो जाएगा। लॉस है हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग। क्लियर है? इसमें जो बैलेंस होगा अकाउंट का उसको बाइफर्केट कर देंगे अलग अलग, किसमें, सिक्योर्ड बैलेंस में, अनसिक्योर्ड बैलेंस में। सब स्टैंडर्ड के केस में ये काम नहीं करेंगे, सब स्टैंडर्ड अकाउंट देखेंगे कि अकाउंट सिक्योर कैटेगरी का है या अनसिक्योर कैटेगरी का है। इसका सारा निर्णय कैटेगरी पे डिपेंड करेगा, बैलेंस पे नहीं। और इसमें डाउटफुल में बैलेंस पे डिपेंड करेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आगे देखते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या क्या हैं, जरा देख लेते हैं। NPA with balance of rupees 5 crore and above stock audit at annual interval by external agencies appointed as per guidelines approved by the board will be mandatory. Stock audit की जरूरत कहाँ पड़ेगी? पाँच करोड़ से ऊपर का बैलेंस होगा तो खत्म हो गया। Collateral such as movable properties charged in favor of the bank should be get got valued once in a 3 year by valuer appointed as per guidelines approved by the board of directors. अगर कोलेटरल है दिया हुआ, ठीक है, और वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो तीन साल में उसका वैल्यूएशन जरूरी है, once, once in three years. Advance against deposit या स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं advance against term deposit NSC eligible for surrender, KVP, gold ornaments, government and other securities, life insurance policy would attract provisioning requirement as applicable to the asset classification. इस केस में भी अगर उसका asset classification जो है प्रोविजनिंग आपको उतना करना ही पड़ेगा, उसमें कोई रिलैक्सेशन नहीं है। एनपीए होने में रिलैक्सेशन था यहाँ पे कि अगर, आ, डिप-, टर्म डिपॉजिट के केस में, एनएससी के अगेंस्ट में, केवीपी के अगेंस्ट में रुक जाते हैं तो केवीपी तक अगर यहाँ पे मार्जिन उपलब्ध था तो इसको एनपीए नहीं कर रहे थे, और गोल्ड के केस में ये रिलैक्सेशन नहीं था, इंश्योरेंस पॉलिसी में रिलैक्सेशन था, लेकिन प्रोविजनिंग के केस में यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन नहीं है, जैसा उसका क्लासिफिकेशन है उस हिसाब से प्रोविजनिंग कीजिए। आगे देखते हैं ईसीजीसी गारंटी के केस में देख लेते हैं। In case of advance classified as doubtful and guaranteed by ECGC, provision should be made only for the balance in excess to the amount guaranteed by the corp-, uh, corporation. Further, while arriving at the provision required to be made for doubtful assets, realizable value of security should first be deducted from the outstanding balance in respect of amount guaranteed by the corporation and then provision made. इसी तरह से CGTMSE या CRGF TLIH के केस में है, प्रोविजनिंग नहीं मेड किया जाएगा, no provision need to be made towards guaranteed portion. कुछ खास नहीं है, ये सिंपल सिंपल है। कंट्री रिस्क को देखते हुए प्रोविजनिंग क्या होगा वो देख लेते हैं। Banks are required to make provisions on the net funded country exposure on graded scale ranging from 0.25 to 100% according to risk categories. जहाँ पे इनसिग्निफिकेंट रिस्क कैटेगरीज वाला देश होगा वहाँ पे क्लासिफिकेशन हो जाएगा ईसीजीसी का ए वन, यहाँ पे प्रोविजनिंग हो जाएगी कितने की, 0.25 की। ए टू या लो इसमें हो जाएगा 0.25, मॉडरेट यानी बी वन पाँच परसेंट कीजिए, हाई यानी बी टू बीस परसेंट कीजिए, वेरी हाई यानी सी वन पच्चीस परसेंट कीजिए, और रिस्ट्रिक्टेड या ऑफ क्रेडिट, ठीक है, इसको सी टू मान लीजिए, इसको डी मान लीजिए, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का प्रोविजनिंग करना पड़ेगा। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। यानी ये चीज़ आप लोग देख रहे होंगे जैसे जैसे रिस्क कैटेगरी बढ़ेगी, जैसे जैसे रिस्क बढ़ेगा प्रोविजनिंग आपको बढ़ता जा रहा है। रीजन, रीजन एक ही है, लॉस होने का डर। ठीक है, आगे देखते हैं। प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो क्या होता है, पीसीआर क्या होता है, ratio of provisioning to gross NPA. ऊपर प्रोविजनिंग लग दीजिए, पीसीआर बराबर, इसको सिंपल कर लीजिए, पीसीआर बराबर ऊपर लिख लीजिए प्रोविजन, नीचे लिख लीजिए ग्रॉस एनपीए, ग्रॉस एनपीए, ये हो जाएगा आपका provisioning coverage, coverage, provisioning coverage ratio. It indicates the extent of funds of a bank has kept aside to cover loan losses. Bank ने कितना पैसा अलग रखा हुआ है दिए गए लोन के लॉस को सहने के लिए। ठीक है, PCR should not be less than 70% with effect from 30 सितंबर 10। ये 70% से कम नहीं होना चाहिए। ये डिस्क्लोज किया जाता है बैलेंस शीट में। क्रेलिक को रिपोर्ट करने का क्या है तरीका वो देख लेते हैं, या कब किया जाएगा वो देख लेते हैं। A scheduled commercial bank shall report on monthly basis credit information including classification of an account as SMA to CRELIC, Central Repository of Information on Large Credit, on all borrowing having exposure of rupees 5 crore and above with it. 5 crore से ऊपर के एक्सपोजर में अगर मंथली बेसिस पे रिपोर्ट करना है, क्या classification of account as SMA। ठीक है, besides it shall submit a weekly report of instance of default by all borrowers with aggregate exposure 5 crore and above by close of business on every Friday. हर एक फ्राइडे को भी एक रिपोर्ट जानी है। एग्जाम में पूछेगा तो स्पष्ट पूछ देगा, ठीक है, कि डिफॉल्ट का पोजीशन पूछेगा या ये पूछ देगा आपसे क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट। तो उस केस में 5 करोड़ एंड अबव मेनली जो पूछा जाता है वो ये है कि 5 करोड़ एंड अबव का एक्सपोजर होना चाहिए। क्रेलिक को रिपोर्ट करने के लिए मिनिमम एक्सपोजर क्या है, 5 करोड़ एंड अबव। ठीक है, आगे देखते हैं कंसोर्टियम फाइनेंस के केस में देखते हैं क्या क्या करता है बैंक। कंसोर्टियम फाइनेंस अगर है तो रिजोल्यूशन प्लान लाता है बैंक, अगर डिफॉल्ट हो जाए तो। For better credit risk management banks must initiate the process of implementing a resolution plan RP even before default by the borrower. In case once a borrower is reported to be default to be in default by any of the lenders, all lenders to that borrower shall undertake a prima facie review of the borrower account within 30 days, within 30 days from the such default. या इसको रिव्यू पीरियड मान लीजिए, कितने दिन के अंदर करना है, 30 डेज के अंदर करना है। क्या लाना है, रिजोल्यूशन प्लान लाना है। During the review period lenders may decide on the resolution strategy including the nature of RP, the approach for implementing the RP etc, और to choose initiate legal proceeding for insolvency या रिकवरी। जैसे पता चल जाए कि ये ये कंसोर्टियम पे लिया हुआ लोन है, एक बड़ा पार्टी है, कंसोर्टियम पे तीन चार बैंक से लोन लिया हुआ है और ये डिफ़ॉल्ट करने वाला है, तो सब सभी बैंक मिल बैठेंगे और एक रेजोल्यूशन प्लान लाएंगे, ठीक है, तीस दिन का टाइम देंगे इसको, उसी दौरान ये डिसाइड करेंगे कि क्या करना है, ठीक है, रेजोल्यूशन स्ट्रेटजी बनाएंगे, क्या करना है, किस तरह से आगे बढ़ना है, लीगल लीगल प्रोसीडिंग करना है इंसॉल्वेंसी के लिए या रिकवरी के लिए, या इस कंपनी ग्रो कर रही है, क्या होना है, ये सब रिव्यू पीरियड में होगा। लेकिन इसको होने के लिए क्या होना है आगे देखते हैं। All lender shall enter into a inter creditor agreement ICA, ये इंपॉर्टेंट शब्द है, इसको याद रख लीजिए। है कि इंटर क्रेडिट क्रेडिटर एग्रीमेंट ये आपसे पूछता है कि किस एग्रीमेंट में आएंगे, ये डेफिनेशन पूछ देता है कि किस किस में आएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, inter creditor inter creditor agreement. During the said review period, the ICA shall provide that any decision agreed by the lender by representing 75%, ये याद रखिएगा एग्जाम में आता है, 75% by value of the total OLB। OLB कितना का, लोन का वैल्यू कितना है, इसका 75% होना चाहिए, या दूसरा, ठीक है, credit outstanding credit facilities funded plus non funded and 60% of the lenders by number. और नंबर के केस में कितना हो जाएगा, 60%, मतलब 60% नंबर, जैसे मान लेते हैं कि पांच लोग हैं, ठीक है, तो पांच लोगों का 60% लोग तय करेंगे, और क्या जो लोन का वैल्यू है उसका 75% लोग ये मिलके तय करेंगे कि किधर जाना है, निर्णय क्या लेना है, और जो वो निर्णय लेंगे shall be binding upon all the lenders, वो सारे लेंडर्स पे बाइंडिंग होगा। The resolution plan shall provide for payment of not less than the liquidation value due to dissenting lenders. ये जो इसमें चीज़ें हैं वो याद रखने लायक, ये थर्टी डेज है, ये लेंडर बाय वैल्यू कितना है 75%, बाय नंबर है कितना 60%, ये याद रखने लायक है।
छोटा सा टॉपिक अगर बच जा रहा है Wilful डिफॉल्टर का देख लेते हैं हम लोग। Wilful डिफॉल्टर के केस में क्या है? Wilful defaulter a scheme framed by RBI with effect from first April 1999 under which all banks या financial institutions are required to submit the details of wilful defaulter. Wilful defaulter का अमाउंट क्या है? 25 लाख एंड एबव है, ठीक है। Who is wilful defaulter, कौन है होता है Wilful डिफॉल्टर, देखते हैं आगे। इसका है कि इसमें दो क्राइटेरिया है, एक तो डिफॉल्ट इन लोन पेमेंट करे, ठीक है, और दूसरा रीजन, किस रीजन से करे, वो इसमें से कोई हो सकता है। कौन सा रीजन हो सकता है? पहला रीजन हो सकता है कि इसके पास कैपेसिटी है देने का लेकिन देगा नहीं, मैं ही नहीं मन है देने का, विलफुली डिफॉल्ट कर रहा है, ठीक है। डिफॉल्ट लोन रिपेमेंट पहला पॉइंट है कि डिफॉल्ट करे, दूसरा है कि विलफुली मन बना के करे, नहीं पैसा है लेकिन नहीं देंगे, ठीक है, तो इसको Wilful डिफॉल्टर माना जाएगा। लोन में डिफॉल्ट कर रहा है लेकिन रीजन क्या हो जाएगा दूसरा, डाइवर्जन का। क्या डाइवर्जन करेगा? Loan not utilised for the specific purpose for which it was sanctioned but used for a different purpose. पैसा लिया दूसरी जगह लगा दिया, यानी फंड का डाइवर्जन कर दिया, पैसा नहीं चुका रहा है और फंड का डाइवर्जन कर रहा है, Wilful डिफॉल्टर होगा, ठीक है। तीसरा, funds used for operation not related to the business और funds are not available with the business, fund गायब कर दिया, ठीक है, साइफन ऑफ कर दिया, इसको साइफनिंग बोलते हैं। फंड ही नहीं उपलब्ध है फर्म के पास और डिफॉल्ट भी कर दिया है लोन रिपेमेंट में, हो जाएगा ये Wilful डिफॉल्टर, ठीक है। या जो सिक्योरिटी दिया हुआ था उसने डिस्पोज्ड ऑफ और remove the movable fix asset और immovable property given for the purpose securing the loan without the knowledge of bank या लेंडर, ठीक है, जो सिक्योरिटी दिया हुआ था बेच बाच के खत्म कर दिया, ठीक है, और, और लोन का पैसा भी नहीं दे रहा है, दोनों केस सेटिस्फाई हो जाए, हो जाएगा Wilful डिफॉल्टर। Wilful डिफॉल्टर होने के लिए चार केस होने चाहिए। पहला, डिफॉल्ट लोन में करे और कैपेसिटी है तो भी नहीं दे रहा है, पैसा देने की कैपेसिटी है नहीं दे रहा है और डिफॉल्ट कर रहा है, point one wilful defaulter. Point two, पैसा नहीं दे रहा है, जो फंड था वो दूसरी जगह यूज कर लिया है। पॉइंट थ्री, पैसा नहीं दे रहा है, जो भी फंड था सब बेच बाच के ख़त्म कर दिया, मतलब है ही नहीं फंड, ठीक है। ती-, ये तीसरा था। चौथा, पैसा नहीं दे रहा है, लोन अकाउंट में पैसा नहीं आ रहा है और जो भी सिक्योरिटी था वो भी गायब कर दिया बिना बैंक को बताए हुए, ठीक है, तो ये भी हो जाएगा आपका Wilful डिफॉल्ट। डिक्लेरेशन कैसे होगा? Committee headed by executive director या इक्विवेलेंट, एक ईडी और दो जीएम या डीजीएम के साथ एक कमेटी बनेगी, वो डिसाइड करेगी Wilful डिफॉल्टर। ये कस्टमर को जो भी Wilful डिफॉल्टर जिनको माना जा रहा है उनको पंद्रह दिन का शो कॉज नोटिस इशू करेगी कि आप रिस्पॉन्ड कीजिए, और उसके आधार पर निर्णय, निर्णय लेकर के उसको Wilful डिफॉल्ट घोषित करेगी। इसका रिव्यू जो होता है वो एमडी या सीएमडी, सीएमडी और साथ में दो और लोग होते हैं, उसकी एक कमेटी होती है, कमेटी हेडेड बाय सीएमडी, ये इसका रिव्यू करता है और ये जो कमेटी रिव्यू करेगी सीएमडी वाली, ये डिसीजन हो जाता है फाइनल, जो ऑर्डर होगा वो, ठीक है। Wilful डिफॉल्टर अगर बंद तो गया ऊपर में चार, चार तरीके से, तो इसका रिपोर्टिंग कहाँ होगा? ये होता है क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज को, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज कौन कौन है? चार हैं। एक्सपेरियन है, credit information companies of India private limited, Equifax credit information service private limited, CRIF High Mark credit information service private limited and CIBIL credit information bureau India limited. ये चार क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज हैं। बैंक को इन चारों को सूट फाइल्ड या नॉन सूट फाइल्ड अकाउंट जो होते हैं 25 लाख से अबव, उनको मंथली या मोर फ्रिक्वेंट बेसिस पे रिपोर्ट करना होता है। Wilful डिफॉल्टर के केस में भी ये करते हैं। तभी तो आप देखेंगे कि किसी किसी का जो इस तरह का बॉरोअर है, बड़ा बॉरोअर है, अगर उसने विलफुली डिफॉल्ट किया है तो उसके सिबिल में या उसके इक्विफैक्स में या क्रिफ के मार्क्स में वहाँ पे Wilful डिफॉल्टर मार्क हो जाएगा। तो मार्क होने के बाद क्या होगा देखते हैं। No bank or FI should grant additional loan to the listed wilful default entity और डायरेक्टर या प्रमोटर या एंटरप्रेन्योर्स ऑफ दैट एंटिटी। तो जब आपको वो सिबिल में एक या क्रिफ में दिखेगा कि ये जो कंपनी है ये Wilful डिफॉल्टर है, तो उसको कोई भी दूसरा बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस लोन नहीं देगा, कोई भी एडिशनल लोन नहीं देगा। No loan for a new project for of the default for five period from the date of removal of name in the list of wilful defaulter as published by RBI. RBI का तो रिपोर्ट होगा ही, RBI पब्लिश करेगी अगर एक नया फर्म है तो उसके केस में, तो जब उसका नाम हट जाएगा उस लिस्ट से, Wilful डिफॉल्टर के लिस्ट से, उस डेट से पाँच साल बाद तक, ठीक है, उसमें कोई भी नया इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। और बैंक चाहे तो सेक्शन 403 और 415 के अंतर्गत आईपीसी के सेक्शन 403 और 415 के तहत भी एक्शन ले सकती है। ठीक है, आगे देखते हैं। गारंटर अगर होगा, ठीक है, इंडिविजुअल या ग्रुप या कंपनी या नॉन ग्रुप कंपनी, तो आप जानते हैं कि एक डिसीजन है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, उसके तहत गारंटर भी इक्वली जिम्मेवार है। तो उस केस में if a guarantor refuse to comply with the demand made by creditor या banker for the payment of dues of borrower despite having sufficient means, despite having sufficient means, वही Wilful डिफॉल्टर वाला कहानी, such guarantor also treated as wilful defaulter, guarantor भी Wilful डिफॉल्टर हो जाएगा। ठीक है, तो बैंक को जब भी कॉन्ट्रैक्ट करना है तो सभी गारंटर को ये बातें बतानी है कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के तहत आप भी जिम्मेवार हैं इस बात के लिए कि अगर आपसे डिमांड किया जाएगा तो आपको ये लोन पे करना पड़ेगा। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया हो ये पूरा। और अगर आपको ये क्लियर है, आपको पसंद आ रहा है वीडियो तो लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा जैसे ही वीडियो अपलोड होगा अगला। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.